हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज जो हम पढ़ेंगे वो भौतिक विज्ञान कक्षा बारह का पहले लेसन का आंकिक न्यूमेरिकल पढ़ेंगे, यानी इसमें हम न्यूमेरिकल जानेंगे। अभी तक हमने जो पीछे पढ़ा था वो थ्योरी था, आज से हम जो पढ़ेंगे वो क्या रहेगा, आपका न्यूमेरिकल रहेगा। तो ध्यान दीजिएगा, न्यूमेरिकल को हम क्रमागत तरीके से एक एक क्वेश्चन जो है आपको प्रत्येक क्वेश्चन बताएंगे। और ये जो न्यूमेरिकल है ये कुमार मित्तल का है, कुमार मित्तल बुक जो प्रकाशन है उसका ये न्यूमेरिकल है, जिसमें से पहले लेसन का न्यूमेरिकल हम बताएंगे आपको एक से लेकर के आखिरी तक, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं रहेगा, सारे क्वेश्चन आपको मिलेंगे पूर्ण हल के साथ और बहुत अच्छे तरीके से बहुत बारीकियों के साथ हम समझाते हुए आपको चलेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल को हमारे शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे द्वारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप जो है बढ़िया से उसे देख सकें, आनंद ले सकें। तो बिना देर करते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, जिसमें आप देख रहे हैं सारे क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन को हमने लिख दिया है। ध्यान दीजिएगा, पहला क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है इसमें क्या बात कर रहा है ये हम समझेंगे यहाँ से, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ बात ये हो रही है कि क्वेश्चन को पहले हमें ध्यान से समझना है, क्या दिया है क्या नहीं दिया है, इसके बारे में समझ करके तब लगाएंगे। तो यहाँ पर यह कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन पर एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम ऋण आवेश होता है, तो अल्फा कण पर कितना आवेश होगा यह हमें ज्ञात करना है। समझ पाए ना? तो पहले हम क्या होगा, क्या दिया इसको हम लिखेंगे। तो एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश क्या होता है, तो ये दिया है ई इक्वल टू कितना दिया है, one point six into ten to power minus उन्नीस कूलाम, इतना दिया है। अब बात करते हैं कि अल्फा कण पर कितना आवेश निकलेगा वो हमें ज्ञात नहीं, क्यू इक्वल टू हमें ज्ञात करना है। यानी एक अल्फा कण है तो उस पर कितना आवेश स्थानांतरित होगा, कितना आवेश उस पर होगा, ये हमें ज्ञात करना है। तो हम बात करते हैं कि अल्फा कण में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, एन बराबर कितना दिया है। तो एक अल्फा कण में दो प्रोटॉन होते हैं। कितने प्रोटॉन होते हैं? दो प्रोटॉन होते हैं और दो न्यूट्रॉन होते हैं, क्योंकि अल्फा कण धनावेश होता है। अल्फा कण क्या होता है? धनावेश होता है, जिसमें दो प्रोटॉन होते हैं और दो न्यूट्रॉन होते हैं। दो दो प्रोटॉन दिए हैं, ध्यान दीजिए, दो प्रोटॉन दिए हैं तो जितना प्रोटॉनों की संख्या होता है उतने क्या होता है, न्यूट्रॉनों की संख्या होता है। जितना प्रोटॉन होते हैं, देखिए जितना प्रोटॉनों पर आवेश होता है उतना ही क्या होता है, न्यूट्रॉनों पर आवेश होता है। तो हम इलेक्ट्रॉनों के माध्यम से इसे निकालेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगा, बल्कि क्या होता है, हम चिन्ह लगा देंगे तो धनावेशित हो जाएगा। तो यहाँ से क्या देंगे, ई इक्वल टू कितना दिया, one point six into ten power minus उन्नीस कूलाम दिया है, एन इक्वल टू कितना दिया है, तो दो, दो प्रोटॉन दिया है। अब हमें ज्ञात करना है क्यों, हम पीछे पड़ चुके हैं विद्युत आवेश का जो इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत था, विद्युत आवेश का जो इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत था यानी क्वांटमीकरण जिसे कहते थे, तो वहां हम पढ़े थे क्यू इक्वल टू क्या होता है, N E. Q equal to क्या होता है, एन ई। इसी फार्मूले से हम निकाल लेंगे। तो क्यू ऐसे रहेगा, एन का मान कितना दिया है, देखिए एन का मान दो दिया है, ई का मान कितना दिया है, एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। तो यहाँ से क्यू इक्वल टू आ जाएगा देखिए सोलह दुन्ना कितना होगा, बत्तीस, यानी तीन पॉइंट दो गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। देखिए सोलह दुन्ना बत्तीस हुआ, एक अंक के बाद दशमलव, तो एक अंक के बाद दशमलव। अब ये आ गया पहले क्वेश्चन का आंसर आपका आ गया, यानी क्या होगा, क्यू is equal to होगा, देखिए क्यू is equal to क्या होगा, तीन पॉइंट दो गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम होगा। तो आइए देखते हैं दूसरे क्वेश्चन का आंसर। तो इसमें क्या है, ये पहला क्वेश्चन का सोल्यूशन था जो सॉल्व हो चुका है। दूसरा क्वेश्चन पर हम बात करेंगे तो कह रहा है एक चालक पर एक कूलाम ऋण आवेश है, यानी एक चालक है उस पर क्या है, एक कूलाम ऋण आवेश है, इस पर सामान, सामान्य अवस्था में कितने इलेक्ट्रॉन अधिक होंगे। देखिए कितने इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगा ये हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ हमें क्या निकालना है, एन की वैल्यू निकालना है, यानी एन की वैल्यू निकालना है। तो पहले क्या दिया है, तो टोटल जो आवेश जो उस पर दिया है क्यू इजकल टू कितना है, एक पॉइंट जीरो कूलाम दिया है। ये जो दिया है ये टोटल वैल्यू दिया है आवेश का। अब बात करते हैं एक ऋण आवेश पर, यानी ई की वैल्यू कितना होता है, तो हम जानते हैं एक पॉइंट छः गुणे दस पावर माइनस कितना होगा, उन्नीस कूलाम होता है। हमें जो यहाँ निकालना है एन is equal to निकालना है। तो आप जानते हैं क्या होता है, जैसे हमने क्या बताया, जैसे यहाँ से Q is equal to N E होता है तो एन बराबर क्या हो जाएगा, क्यू अपान ई, एन बराबर क्या हो जाएगा, क्यू अपान ई हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, क्योंकि हमें यहाँ एन ज्ञात करना है। जैसे जिस प्रकार से Q is equal to N E होता था, हम पिछले क्वेश्चन में देखे हैं, तो यहाँ से एन बराबर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, क्यू अपान ई नहीं हो जाएगा, तो इसी पर वैल्यू रख देंगे और जो सॉल्व करेंगे जो आएगा वो आंसर हो जाएगा। तो क्यू का मान कितना दिया है, एक दिया है और एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस दिया है। ये ऊपर चला जाएगा तो क्या होगा, तो एक बटे एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर कितना हो जाएगा यहाँ से, तो ये हो जाएगा प्लस का उन्नीस हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पॉइंट हटेगा, जीरो बढ़ेगा, तो यहाँ कितना हो जाएगा, दस बटे कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, गुणे दस के पावर कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा। आप ध्यान दीजिएगा, एक दशमलव इधर और लाएंगे, एक जीरो और लाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक और अंक लाएंगे, इसमें से एक जीरो और लाएंगे तो यह हो जाएगा सौ बटे कितना हो जाएगा, सोलह गुणे कितना हो जाएगा, दस के पावर अट्ठारह बचेगा। अब सोलह से भाग कर देंगे तो सोलह, देखिए सोलह सत्ते एक सौ बारह ज़्यादा हो जाएगा, सोलह छक्का छियानवे बचा चार चालीस हो जाएगा, सोलह दुन्ना बत्तीस बचा यानी आठ अस्सी हो जाएगा, सोलह पंचे अस्सी, तो छः पॉइंट दो पाँच गुणे इसके पावर कितना हो जाएगा, अट्ठारह इलेक्ट्रॉन जो है आंसर आ जाएगा, इतने इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगी। समझ पाए ना? ये था हमारा दूसरे का क्वेश्चन numerical. तीसरे पर आइए देखते हैं, तो क्या दिया हुआ, एक चालक पर 2.4 गुणे दस के पावर माइनस अट्ठारह कूलाम धनावेश है, इस चालक पर कितने इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगी या कमी होगी। यानी हमें यह बताना है कि इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगी कि इलेक्ट्रॉनों की कमी होगा, ये हमें ज्ञात करना है। तो क्या दिया है, एक चालक पर 2.4 गुणे दस के पावर माइनस अट्ठारह कूलाम धन आवेश दिया, यानी टोटल आवेश जो दिया है एक चालक पर क्यू बराबर कितना दिया है, दो पॉइंट चार गुणे दस के पावर माइनस अट्ठारह कूलाम दिया है।
ये कंडीशन दिया हुआ है। और कह रहा है इस चालक पर कितने इलेक्ट्रॉन की अधिकता होगा या कमी होगा, तो यहाँ हमें एन का मान निकालना है। अब यहाँ बात करते हैं अधिकता होगा कमी होगा, अभी हम बता देंगे किस कंडीशन पर होगा, पहले हमें एन का मान निकाल लेने दीजिए। तो यहाँ ई इजकल टू क्या होता है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना है, एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस होता है, ये कूलाम होता है। अब यहाँ वही फार्मूला लगाएंगे जो ऊपर लगाए हैं, तो क्या होता है, एन इजकल टू क्या होता है, क्यू अपान ई होता है, क्यू अपान ई। तो यहाँ क्यू का मान कितना दिया है, तो क्यू का मान दिया है दो पॉइंट चार गुणे दस के पावर माइनस अट्ठारह दिया है। ई का मान कितना होता है, एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस होता है। पॉइंट पॉइंट कैंसिल हो जाएगा, आ जाएगा चौबीस बटे सोलह गुणे ये ऊपर चला जाएगा तो प्लस होगा, ध्यान ये ऊपर जाएगा तो प्लस, प्लस का उन्नीस होगा, और उन्नीस में से अट्ठारह जाएगा कितना जाएगा, एक दस के पावर एक बचेगा, जो लिखा नहीं जाता है। अब क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दो सौ चालीस बटे कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। चार से कट रहा है, चार चौक सोलह, और उसके बाद क्या होगा, देखिए यहाँ से चार नहीं चार छक चौबीस और चार चौक सोलह, अब उसके बाद क्या पंद्रह चौका कितना हो जाएगा, साठ, यानी क्या होता है पंद्रह इलेक्ट्रॉन आएंगे। कितने इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, पंद्रह इलेक्ट्रॉन। अब बात करता है कि यहाँ पर अधिकता होगा कि कमी होगा, <clears throat> पंद्रह इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगा या कमी होगा। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ से क्या हुआ, धन आवेश है, तो जब कोई वस्तु धनावेशित होता है तो वहाँ इलेक्ट्रॉनों की कमी होती है, और जब इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगा तो ऋण आवेश बनाएगा। मान लेते हैं कोई चालक है, अगर उस चालक में इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगा तो उस चालक पर कौन सा आवेश आएगा, ऋण आवेश आएगा, और यहाँ आ क्या रहा है, धन आवेश आ रहा है। इसका मतलब क्या होगा, इलेक्ट्रॉनों की क्या होगा, कमी होगा। तो यहाँ पर इतने इलेक्ट्रॉनों की क्या होगा, कमी होगा। देखिए कमी और ज़्यादा का कंडीशन समझिए, यदि किसी पदार्थ में धन आवेश उपस्थित है, धनावेशित वो पदार्थ है, तो इसका मतलब क्या है, वहाँ इलेक्ट्रॉनों की कमी हुई है। और यदि मान लेते हैं वह ऋणावेशित पदार्थ हो गया है, तो इसका मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन अधिक हुआ है, क्योंकि जब इलेक्ट्रॉन आता है तो ऋणावेशित बनाता है और जाता है तो धनावेशित होता है। नहीं, जो पदार्थ इलेक्ट्रॉनों का त्याग करता है वो धनावेशित होता है, और जो पदार्थ इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करता है वो ऋणावेशित होता है। आपको थ्योरी में पढ़ाया जा चुका है। तो यहाँ पर कंडीशन वही क्या है, कमी होगा। बात करते हैं चौथे नंबर क्वेश्चन क्या, किसी वस्तु को चार पॉइंट आठ गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम से धनावेशित करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन निकाले जाने जाएं ज्ञात कीजिए। तो क्या है, कुल आवेश कितना दिया है, वस्तु पर आवेश कितना दिया है, क्यू बराबर चार पॉइंट आठ गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम दिया है, ये क्यू बराबर दिया है, टोटल आवेश दिया है। किसी वस्तु पर जो आवेश होता है उसी को टोटल आवेश कहते हैं। और कह रहा है कितने इलेक्ट्रॉन, यानी इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्ञात करना है, एन बराबर निकालना है। और ई इजकल टू क्या होता है, ये हमें अपने मन से लिखना क्या होता है, एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम ये होता है। अब हम बात करते हैं वही फार्मूला फिर लगाएंगे, क्या लगाएंगे, एन इजकल टू क्या होता है, क्यू अपान ई होता है। इसके अनुसार आया है, देखिए Q equal to N into E होता है, तो एन बराबर क्या हो जाएगा, क्यू अपान ई हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, क्यू की वैल्यू कितना दिया है, तो चार पॉइंट आठ गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। और ई की वैल्यू की बात करें तो कितना दिया है, एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम।
तो देखिए ये कैंसिल हो गया, पॉइंट पॉइंट कैंसिल हो गया। अब देखिए सोलह तिया अड़तालीस, इसका मतलब क्या होगा, तीन इलेक्ट्रॉन आएँगे। कितने आ जाएँगे, तीन इलेक्ट्रॉन। नहीं क्या होगा, तीन इलेक्ट्रॉन जो है क्या है निकाले जाएँगे, तो इतना आवेश उपस्थित हो जाएगा। ध्यान दीजिए, इतना आवेश उपस्थित होगा, यहाँ से तीन इलेक्ट्रॉन निकलेंगे। बात करते हैं पाँचवें नंबर क्वेश्चन की। तो देखिए सात एन चौदह दिया है, इसका मतलब क्या होता है, ऊपर वाला होता है परमाणु भार। क्या होता है, परमाणु, कोई तत्व है जिसका परमाणु भार कितना है, चौदह है, और ये होता है परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक। दो चीजें, नीचे वाला परमाणु क्रमांक होता है, ऊपर वाला परमाणु भार होता है। तो इसमें क्या होता है, आवेशों की गणना करना है, यानी कुल आवेश का मान निकालना है, यानी क्यू इक्वल टू निकालना है। तो जो परमाणु क्रमांक होता है <coughs> वो प्रोटॉनों की संख्या और इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होता है। जो परमाणु क्रमांक होता है या परमाणु क्रमांक जो होता है प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होता है या तो इलेक्ट्रॉनों का। तो इसमें कितने परमाणु क्रमांक हैं, इसका मतलब क्या है, एन बराबर कितना दिया है, एन बराबर सात दिया है। एन बराबर कितना दिया है, चाहे सात इलेक्ट्रॉन कह ले चाहे सात प्रोटॉन कह ले, दोनों बात हो सकता है। अब यहाँ से देखिए ई इक्वल टू कितना होता है, एक पॉइंट छः गुणे इसके पावर माइनस उन्नीस कूलाम। अब ध्यान दीजिएगा, उसके बाद क्या निकालना हमें, क्यू इक्वल टू निकालना है, टोटल आवेश निकालना है। तो क्यू इक्वल टू फार्मूला क्या होता है, क्यू इक्वल टू होता है एन ई। मान रखेंगे एन का मान कितना दिया है, सात गुणे एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस। इसको सॉल्व करेंगे तो सोलह सत्ते एक सौ बारह, कितने अंक के बाद दशमलव, एक अंक के बाद दशमलव गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस। एक अंक दशमलव इधर लाएँगे तो कितना एक पॉइंट एक दो आ जाएगा। देखिए एक अंक दशमलव अगर दशमलव इधर आता है तो जुड़ता है, अगर दशमलव उधर जाता है तो घटता है। तो एक अंक दशमलव इधर लाएँगे एक पॉइंट एक दो, तो यहाँ एक जोड़ेंगे तो प्लस एक करेंगे तो ये माइनस का है वो प्लस का है, इसका मतलब घट जाएगा। ध्यान दीजिएगा प्रक्रिया, हम यहाँ जोड़ेंगे तो घाट, जैसे जोड़ने का मतलब क्या है, माइनस उन्नीस है और प्लस एक जोड़ना है, क्योंकि एक अंक लाए तो एक जोड़ेंगे, दो अंक लाएँगे तो दो जोड़ेंगे। तो एक अंक इधर लाएँगे तो एक जोड़ेंगे तो ये माइनस का है ये प्लस का है, क्या जाएगा उन्नीस में से एक जाएगा कितना होगा अट्ठारह, नहीं दस के पर माइनस अट्ठारह, इसका मतलब इतना कुलाम हमारा क्या जाएगा, आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ रहा है आप लोगों को? चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः। देखिए यदि किसी आवेशित चालक पर 1500 इलेक्ट्रॉन की अधिकता है तो उस चालक पर उपस्थित आवेश की प्रकृति तथा कूलाम में जो कूलाम में आवेशों की मात्रा बताना है। यानी क्या बताना है, इसकी प्रकृति बताना है कि ये धनावेश होगा कि ऋणावेश होगा, ये हमें बताना है। और उसके बाद क्या है, कितना ऋणावेश होगा कितना धनावेश, उसकी मात्रा भी बताना है। तो क्या दिया हुआ है, यदि किसी आवेशित चालक पर 1500 इलेक्ट्रॉनों की अधिकता है, इसका मतलब एन बराबर कितना दिया है, 1500 इलेक्ट्रॉन। यानी इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना दिया है उस पर, 1500 इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो रही है। तो ध्यान दीजिए प्रकृति इसकी हम पहले ही बता देते हैं, इस प्रकृति क्या होगा तो ये ऋणावेशित होगा, क्योंकि हमने बताया है कि जब इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगा तो ऋणावेशित होगा, और जब इलेक्ट्रॉनों की क्या हो जाएगा, कमी होगा तो धनावेशित होगा। तो यहाँ पर क्या होगा कि जो इलेक्ट्रॉनों को त्याग करता है, जो इलेक्ट्रॉनों का त्याग करता है, तो त्याग कर रहा है मतलब कमी हो रहा है, तो जब इलेक्ट्रॉनों का त्याग करता है वो पदार्थ क्या होता है, धनावेशित होता है। और जो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण कर लेता है, ग्रहण करने का मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होता है। तो यहाँ इलेक्ट्रॉनों की अधिकता हो रहा है, नहीं ग्रहण कर रहा है, इसका मतलब क्या है, जो भी, भी आवेश उत्पन्न होगा वो कैसा होगा, उसकी प्रकृति कैसा होगा, वो होगा ऋणावेश होगा। कैसा होगा, ऋणावेश। तो यहाँ प्राकृतिक क्या होगा, तो प्राकृतिक ऋणावेश होता है। अब मात्रा की बात हम करते हैं, एन बराबर कितना दिया है, पंद्रह सौ इलेक्ट्रॉन दिया है। ई इक्वल टू कितना होता है, एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस। हमें क्यू का मान निकालना है, यानी आवेश की मात्रा निकालना है। क्या निकालना है, कुल आवेश की मात्रा हमें ज्ञात करना है। तो हम जानते हैं क्या होता है, क्यू इक्वल टू कितना होता है, एन इंटू ई होता है। तो क्यू इक्वल टू क्या हो, एन का मान कितना, देखिए आप इसको हम थ्योरी में पढ़ा चुके हैं। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो पहले आप थ्योरी वाला पोर्शन वाला हमारा वीडियो देखेंगे। थ्योरी अगर आप बढ़िया से पढ़े हैं तो numerical बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। देखिए क्यू इक्वल टू एन का मान कितना दिया है, पंद्रह सौ। अगर जब आप थ्योरी देख लेंगे तो इसको देखने में, numerical लगाने में थोड़ा सा भी दम नहीं रहेगा। आप देखेंगे numerical ऑटोमेटिक हल होने लगेगा। थोड़ा सा भी समस्या होगा वो यहाँ क्लियर हो जाएगा कंफ्यूजन। यहाँ तो केवल कंफ्यूजन दूर करना है, बाकी प्रोसेस जो है वो किसमें है, थ्योरी में है। थ्योरी जाकर देख लीजिएगा आप, आपके प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में लगा हुआ है लाइन से कैसे क्या प्रक्रिया है लेसन वाइज। तो एन बराबर कितना दिया है, एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस। ई इक्वल टू कितना दिया है, पंद्रह सौ, नहीं एन इक्वल टू कितना दिया है, एन इक्वल टू दिया है पंद्रह सौ, ई इक्वल टू कितना दिया है, एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस। गुणा कराएंगे तो देखिए गुणा जब करेंगे पंद्रह, देखिए दो जीरो लगा लगा दीजिए, पंद्रह छक्का नब्बे और पंद्रह करने में पंद्रह, पंद्रह और नौ कितना होगा तो चौबीस होगा, पंद्रह नौ कितना होगा चौबीस अंक के बाद दशमलव, यानी आ जाएगा कुल मिला के कितना आ जाएगा चौबीस डबल जीरो गुणे दस के पावर कितना हो जाएगा माइनस का उन्नीस। अब देखिए दशमलव कहीं नहीं तो लास्ट में मानेंगे, दशमलव को एक अंक यहाँ लाएंगे, कितना अंक लाना, एक दो तीन अंक लाना पड़ेगा, तो तीन अंक लाएंगे तो तीन जोड़ देंगे, दो पॉइंट चार जीरो गुणे दस के पावर कितना हो जाएगा। देखिए दशमलव का कहीं नहीं है तो लास्ट में समझते हैं, दशमलव यहाँ पर है समझ लीजिए, और दशमलव को यहाँ से यहाँ तक लाने में क्या करना पड़ेगा, एक दो तीन अंक लाना पड़ेगा, इसमें मतलब तीन जोड़ना पड़ेगा, तो तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस का सोलह हो जाएगा। देखिए माइनस का उन्नीस में प्लस का तीन जुड़ेगा तो ये माइनस से प्लस इसलिए घट जाता है, अगर चिन्ह उल्टे हैं तो घट जाता है, अगर चिन्ह सेम है तो जुड़ जाता है। तो यहाँ हम जोड़ेंगे, कितना जोड़ना है तीन, तो तीन जोड़े तो इसलिए घट गया, तो कितना आ गया, इतना कूलाम आवेश इकट्ठा होगा। चलिए आगे का क्वेश्चन देखते हैं, छः के बाद सातवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। एक चालक पर 500 इलेक्ट्रॉन की कमी है, इस पर आवेश की मात्रा तथा प्राकृतिक ज्ञात करना है। तो यहाँ एक चालक पर 500 इलेक्ट्रॉन की कमी हो रही है, इसका मतलब क्या दिया है, एन इक्वल टू कितना दिया है, 500 इलेक्ट्रॉन।
यानी कि वैल्यू कितना दिया है? 500 इलेक्ट्रॉन दिया है। कमी हो रही है, ध्यान दीजिएगा, इलेक्ट्रॉनों की कमी हो रही है तो प्राकृतिक हम पहले बता देते हैं, जो ये आपको हमें प्राकृतिक ज्ञात करना है। प्राकृतिक मतलब क्या है कि यहाँ पर धन आवेश होगा कि ऋण आवेश होगा। प्राकृतिक हमें जो आवेश की प्राकृतिक ज्ञात करना है वो धन आवेश होगा कि ऋण आवेश होगा। अगर इलेक्ट्रॉनों की अधिकता हो रही है तो वो ऋणावेश होगा, अगर इलेक्ट्रॉनों की कमी हो रही है किसी पदार्थ में तो धनावेश हो रहा। तो इलेक्ट्रॉनों की क्या हो रही है? कमी तो हो रही है, इसका मतलब क्या है, इसकी प्रकृति क्या होगा? धनावेश होगा। ठीक है, क्या होगा? धनावेश होगा। इसको याद रखिएगा। हम यहाँ जो ज्ञात करते हैं मात्रा ज्ञात करते हैं। तो एन इक्वल टू कितना दिया? पाँच सौ इलेक्ट्रॉन दिया है। ई इक्वल टू जो होता है एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम, यानी एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश। ये हमेशा आप याद रखा करेंगे, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉनों पर आवेश होता है वही प्रोटॉनों पर भी आवेश होता है। तो यहाँ से हमें क्या निकालना है? क्यू इक्वल टू निकालना है, कितना आवेश टोटल होगा ये हमें ज्ञात करना है। तो क्यू इक्वल टू क्या होता है? तो क्यू इक्वल टू जो फार्मूला होता है एन इंटू ई होता है। तो क्यू ऐसे रहेगा, एन का मान रखेंगे तो कितना जाएगा? पाँच सौ गुणे ई का मान रखेंगे तो एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस हो जाएगा। अब अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्यू इक्वल टू कितना आ जाएगा? देखिए सो दो जीरो लगा है तो दो जीरो लगा दीजिए, सोलह पंचे कितना हो जाएगा? अस्सी हो जाएगा। यहाँ पर सोलह पंचे कितना हो जाएगा? अस्सी। एक अंक के बाद दशमलव, तो एक अंक के बाद दशमलव गुणे दस के पावर कितना हो जाएगा? माइनस का उन्नीस। अब दशमलव यहाँ लगा हुआ है तो दशमलव कितना अंक उधर जाएगा? दो अंक उधर जाएगा तो कितना जाएगा? यहाँ से आठ पॉइंट जीरो जीरो गुणे दस के पावर, देखिए दो अंक यहाँ प्लस होगा तो कितना जाएगा? माइनस का सत्रह कूलाम आवेश। इतना कौन सा कूलाम होगा? तो ये धनावेश होगा। क्या होगा? धनावेश होगा, धन आवेश। ये हमारा सोल्यूशन रहा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। देखिए इसमें क्या है, दिया है कि एक शुद्ध जल का परावैद्युतांक, परावैद्युतांक क्या होता है? तो परावैद्युतांक के होता है। के बराबर कितना दिया है? इक्यासी दिया है। तो कह रहा है जल की निरपेक्ष वैद्युतशीलता, तो निरपेक्ष वैद्युतशीलता क्या होता है? आपको पढ़ाया गया अपसालन होता है। क्या होता है? अपसालन बराबर हमें ज्ञात करना है। और अपसालन नाट बराबर कितना होता है? तो आठ पॉइंट आठ पाँच गुणे दस के पावर माइनस कितना होता है? बारह होता है। देखिए अपसालन नाट की वैल्यू क्या होता है? तो आठ पॉइंट आठ आठ पाँच गुणे दस के पावर माइनस माइनस बारह होता है। तो यहाँ हम एक फार्मूला पढ़े थे, के बराबर क्या होता था? ध्यान दीजिएगा, के इक्वल टू क्या होता था? अपसालन अपान अपसालन नाट. ये हम पढ़े थे, थ्योरी में पढ़े थे कि अपसालन किसी माध्यम में वैद्युतशीलता, यानी किसी माध्यम की वैद्युतशीलता और वायु या निर्वात में वैद्युतशीलता के में संबंध पढ़े थे। तो वहाँ क्या आया था? के equal to epsilon, epsilon naught मतलब क्या हो? किसी माध्यम, तो यहाँ जल है तो जल के जल में क्या है? वैद्युतशीलता, और अपसालन क्या होता है? वायु में वैद्युतशीलता। तो यहाँ हमें अपसालन का वैल्यू ज्ञात करना है। तो यहाँ से के इक्वल टू क्या होता है? अपसालन। तो अपसालन इक्वल टू कितना हो जाएगा? यहाँ से के इंटू अपसालन नाट हो जाएगा। तो के का मान कितना दिया है? इक्यासी। अपसालन नाट का मान कितना होता है? तो यहाँ से आठ पॉइंट आठ पाँच गुणे दस के पावर माइनस बारह होता है। अब देखिए इसका हम गुणा करा लेंगे तो कितने का गुणा कराना है? आठ पॉइंट आठ पाँच गुणे इक्यासी का गुणा करना है। एक पंचे पाँच, एक अट्ठे आठ, एक अट्ठे आठ, आठ पंचे चालीस, आठ आठ नाई चौंसठ चौंसठ और चार अड़सठ, आठ नाई चौंसठ चौंसठ छः कितना हो जाएगा? सत्तर हो जाएगा। इसको हम जोड़ेंगे पाँच, आठ आठ आठ, सोलह, सात हो जाएगा। तो यहाँ से कितना आया इसका गुणा कराने पर? तो सात, एक छः आठ, पाँच गुणे दस के पावर कितना आ जाएगा? माइनस का बारह आ जाएगा। उसके बाद फिर क्या हो जाएगा? देखिए कितने अंक के बाद दशमलव लगेगा? तो दो अंक के बाद दशमलव लगेगा। देखिए दो अंक के बाद तो दो अंक इधर लाएंगे कितना हो जाएगा? तो सात पॉइंट एक छः गुणे, देखिए इसको सात पॉइंट एक छः आठ पाँच गुणे दस के पावर कितना कर देंगे? माइनस का बारह। या इसको ले सकते हैं सात पॉइंट एक, देखिए अगर ये पाँच से बढ़ा तो एक अंक जोड़ देंगे, कितना कर देंगे? सात लगभग कर देंगे। इतना तो कर देंगे तो ये भी सही है। दस के पावर माइनस बारह, ये हमारा जो आ जाएगा क्या आ जाएगा? आंसर हो जाएगा। ये कौन सा क्वेश्चन था? तो ये क्वेश्चन नंबर था आठ, नहीं आठ में क्या हो जाएगा? इतना हो जाएगा। इसका मात्रक क्या होता है? तो एक पॉइंट इसमें जो आंसर रहा है एक पॉइंट एक साथ ही आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से कितना हो जाएगा? देखिए जितना अंक यहाँ दशमलव इधर लाएंगे उतना माइनस होगा, तो यहाँ दस आएगा, यहाँ गलत हो गया, यहाँ पर कितना पावर आ जाएगा? दस आ जाएगा। क्योंकि देखिए ध्यान दीजिएगा कि तो दो अंक हम दशमलव इधर लगे हैं, ध्यान दीजिए दो अंक दशमलव इधर लगे हैं, तो यहाँ माइनस का बारह है तो प्लस दो जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा? दस के पावर माइनस का दस आ जाएगा, वही आ रहा है। तो इसका जो मात्रक होता है वो होता है कूलाम स्क्वायर। देखिए कूलाम स्क्वायर पर newton metre square, newton metre square ये होता है, यानी वैद्युतशीलता का मात्रक होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो प्रोटॉनों के मध्य लगने वाला प्रतिकर्षण बल की गणना करना है, जबकि उनके बीच की दूरी इतना दिया है। तो दो प्रोटॉन, प्रोटॉनों पर आवेश क्या होता है? तो प्रोटॉनों पर आवेश ने क्यू वन, देखिए दो प्रोटॉन है तो क्यू वन बराबर क्या क्या दिया है? एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस ये होता है कूलाम, और क्यू टू का मान भी वही दिया है। क्यू टू का मान कितना दिया है? एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। यानी दोनों पर आवेश क्या है और हमें क्या बीच की दूरी कितना दिया है? तो बीच की दूरी क्या होता था? आर. हम लोग पढ़े थे कि दो आवेशों के बीच की दूरी हम क्या लेते थे? तो आर, आर बराबर कितना दिया है? चार गुणे दस के पावर माइनस पंद्रह दिया है। हमें क्या निकालना है? इनके बीच बल ज्ञात, यानी अब बराबर निकालना है। तो हम जानते थे यह बराबर क्या होता था, ध्यान दीजिए, यह बराबर जो होता था यहाँ पर लिख देते हैं, यह बराबर क्या आया था? यह बराबर one upon four pi epsilon naught into Q one Q two upon क्या होता था? आर स्क्वायर होता था। तो यहाँ वैल्यू रखेंगे बराबर, तो यहाँ one upon four pi epsilon naught का वैल्यू जो होता था नौ गुणे दस के पावर नौ होता है। क्यू वन का मान कितना है? एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस। क्यू टू का मान कितना है? एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस बटे कितना होता है? आर स्क्वायर. आर का मान कितना दिया है? तो चार गुणे दस के पावर माइनस पंद्रह का होल स्क्वायर। नहीं एफ बराबर कितना आ जाएगा? तो यहाँ से गुणा कराएंगे नौ गुणे देखिए नौ गुणे तो देखिए उन्नीस उन्नीस, देखिए घात को हम जोड़ लेंगे, पहले एक पॉइंट विस्तार से लिख देते हैं, एक पॉइंट छः गुणे एक पॉइंट, देखिए नौ है, एक पॉइंट छः गुणे एक पॉइंट छः, ये वाला लिख दिए, घात वाला बचा तो क्या उन्नीस उन्नीस अड़तीस अड़तीस, देखिए ये माइनस का इसलिए जुड़ जाएगा, सेम सेम चिन्ह है, और ये प्लस है तो घट जाएगा, तो उन्नीस उन्नीस कितना हो जाएगा, अड़तीस हो जाएगा, अड़तीस में से नौ हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, गुणे दस के पावर कितना हो जाएगा, माइनस का उनतीस होगा, बटे यहाँ कितना हो जाएगा, चार चौक सोलह हो जाएगा, गुणे दस के पावर कितना है, माइनस का, देखिए घात घात में गुणा हो जाता है तो माइनस का तीस आ जाएगा, ठीक है। अब क्या हो जाएगा ध्यान दीजिएगा, सोलह एक सोलह और सोलह जीरो पॉइंट वन हो जाएगा। अब यहाँ से एफ से गुणा कराएंगे तो सोलह नौया एक सौ चौवालीस हो जाएगा। देखिए सोलह नौया एक सौ चौवालीस से करने में क्या कितने अंक के बाद दशमलव, दो अंक के बाद, देखिए एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, दो अंक, यानी एक पॉइंट चार चार गुणे दस के पावर माइनस का कितना रहेगा, उनतीस, और ये प्लस का जाएगा तो एक जुड़ेगा, ऊपर जाएगा तो प्लस हो जाएगा तीस, तो ये प्लस का ये माइनस का तो घट जाएगा, तो यह बराबर जो आ जाएगा, देखिए तो घटेगा तो कितना आ जाएगा, एक पॉइंट चार चार गुणे दस गुणे गुणे कितना दस बचेगा, दस के पावर एक दस बचेगा, तो इसका गुणा करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा यफ बराबर कितना आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर लगा दे रहे हैं, यफ बराबर कितना आ जाएगा तो कितना आ जाएगा चौदह पॉइंट चार न्यूटन आंसर आ जाएगा। तो यहाँ इनके बीच लगने वाला बल कितना होगा, तो चौदह पॉइंट चार न्यूटन आंसर आ जाएगा। देखिए ये भी राइट आंसर आ रहा है। चलिए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। दसवां नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है ये हम देखते हैं। बात समझ में आया? तो दसवें नंबर क्वेश्चन में ये कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, दसवें नंबर क्वेश्चन में ये कह रहा है कि एक यूरेनियम ने बानबे दिया है, यानी जिसमें परमाणु से अल्फा कण उत्सर्जित होते हैं। तो क्या होता है कि जो ये परमाणु दिया है इस पर देखिए ऊपर जो होता है वो परमाणु भार होता है, नीचे क्या होता है परमाणु क्रमांक होता है। तो यहाँ से हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो यहाँ से क्या होता है कि एक अल्फा कण उत्सर्जित हो जाता है। तो इसका मतलब क्या है कि प्रोटॉनों की संख्या कितना दिया था, तो प्रोटॉनों की संख्या टोटल दिया था बानबे, कितना दिया था बानबे प्रोटॉन, क्योंकि परमाणु क्रमांक जो होता है प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होता है। तो जो परमाणु क्रमांक दिया है कितना है बानबे टोटल परमाणु क्रमांक दिया हुआ है। अब इसमें से क्या होता है, मतलब जो है दो अल्फा कण उत्सर्जित हो जाते हैं, यानी दो अल्फा कण चले जाते हैं। तो दो अल्फा कण जाएंगे, इसका मतलब दो प्रोटॉन जाएंगे। कितने प्रोटॉन जाएंगे, दो प्रोटॉन चले जाएंगे, क्योंकि ये मतलब जो है परमाणु क्रमांक जो होता है, जो परमाणु क्रमांक होता है वो प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होता है। परमाणु क्रमांक जो होता है किसी भी परमाणु का परमाणु क्रमांक जो होता है प्रोटॉनों की संख्या क्या होता है, बराबर होता है। तो बानबे है, अब अल्फा कण में से क्या दो प्रोटॉन होते हैं, एक अल्फा कण में कितने प्रोटॉन होते हैं, दो अल्फा, दो प्रोटॉन होते हैं। तो मान लेते हैं किसी का है परमाणु क्रमांक कितना, प्रोटॉनों की संख्या टोटल कितना है बानबे है, और इसमें से दो या एक अल्फा कण चला गया था, एक, एक प्रोटॉन जाएगा तो कितना बचेगा नब्बे, नब्बे प्रोटॉन बचेगा। तो इसका मतलब क्या है कि जो पदार्थ होता है उसमें कितने प्रोटॉन है, तो नब्बे प्रोटॉन है। प्रोटॉनों की संख्या कितना बचा नब्बे। और ये उत्सर्जित होकर कुछ दूरी पर चला जाता है, दो मतलब क्या होता है नब्बे प्रोटॉन और दो मतलब कि अल्फा कण में एक अल्फा कण निकल जाता है तो इसमें दो प्रोटॉन। और ये कितनी दूरी पर लगता है? देखिए इसी में से दो प्रो एक अल्फा कण निकलता है, मतलब एक पदार्थ है, एक परमाणु है, इस परमाणु में से दो अल्फा कण निकलते हैं और कितनी दूरी पर जाकर लगते हैं तो नौ पॉइंट यानी दूरी बीच की दूरी जो दिया है नौ गुणे दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर की दूरी पर लगते हैं। तो अब बात करते हैं दो पदार्थ हो गए, समझ लीजिए दो आवेश हो गए, यानी क्यू वन बराबर कितना हो जाएगा, तो क्यू वन बराबर क्या हो जाएगा, देखिए नब्बे प्रोटॉन है तो नब्बे से गुणा करना पड़ेगा, एक प्रोटॉन बराबर कितना एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। एक क्या दिया है, ये क्यू वन का मान दिया है। तो क्यू टू का मान कितना दिया है, क्यू टू पर अल्फा है तो अल्फा कण पर कितना होता है तो दो प्रोटॉन, तो दो गुणे दस एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस कितना हो जाएगा, माइनस का उन्नीस हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो Q one Q two R के बीच की दूरी, इनके बीच की दूरी कितना दिया है तो नौ गुणे दस के पावर कितना दिया है, माइनस का पंद्रह मीटर दिया है, ये इनके बीच की दूरी दिया हुआ। बात समझ में आया क्वेश्चन क्या कह रहा था, क्वेश्चन ये कह रहा था कि एक परमाणु है जिस पर का, जिसका परमाणु क्रमांक कितना है बानबे है, उसमें से एक अल्फा कण निकलते हैं, तो एक अल्फा कण निकलते हैं, इसका मतलब क्या है, इसमें बानबे प्रोटॉन थे और एक अल्फा कण निकल गए, इसका मतलब दो प्रोटॉन निकल गए और दो प्रोटॉन को दूरी पर जाकर रुक गए। तो कितनी दूरी पर दो प्रोटॉन निकले हैं, इतनी दूरी पर, तो कितना यहाँ बचा, यहाँ बानबे था, दो प्रोटॉन निकल गए तो कितना प्रोटॉन बचेगा यहाँ पर, तो यहाँ नब्बे प्रोटॉन। तो ये हो गया क्यू वन का मान, ये हो गया क्यू टू का मान। तो क्यू वन क्यू टू का मान इतना हो गया, इनके बीच की दूरी आर है। तो कह रहा है कितना बल कार्य करेगा, प्रतिकर्षण बल कितना कार्य करेगा वो हमें ज्ञात करना है। तो हम क्या ज्ञात करेंगे, एफ बराबर निकालना है। क्या निकालना है, एफ बराबर निकालना है। तो एफ बराबर क्या होता है, कूलाम के नियम से one upon four pi epsilon naught into Q one Q two upon क्या होता है, आर स्क्वायर होता है। मान रख देते हैं यहाँ से नौ गुणे दस के घात नौ, क्यू वन का मान कितना है तो नब्बे गुणे एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस, क्यू टू का मान ज्ञात करते हैं तो कितना है, गुणे नौ गुणे देखिए दो गुणे है, दो गुणे क्यू टू का मान, देखिए क्यू टू का मान दो गुणे एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस, दो गुणे एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस ये दिया हुआ है, बटे आर स्क्वायर होता है तो आर का मान दिया है नौ गुणे दस के पावर माइनस पंद्रह का होल स्क्वायर। सॉल्व करेंगे तो पहले गिनती को लेते हैं, तो नौ गुणे नब्बे गुणे दो गुणे एक पॉइंट छः गुणे एक पॉइंट छः, देखिए नौ बचा हुआ है, नब्बे बचा हुआ है, एक पॉइंट छः दो लिख दिए हैं और एक पॉइंट छः और गुणे दस के पावर उन्नीस कितना देखिए उन्नीस और उन्नीस अड़तीस, अड़तीस में से नौ घट जाएगा कितना हो जाएगा दस के पावर माइनस उनतीस, बटे यहाँ जो आ जाएगा नौ नौ इक्यासी आ जाएगा और गुणे दस के पावर माइनस का कितना आ जाएगा पंद्रह आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ से क्या हो जाएगा देखिए यहाँ से अगर आप गुणा कराएंगे तो देखिए नौ नौ इक्यासी ये कट गया और नौ दो हम नब्बे ये कट गया, तो बचा कितना, तो बचा जो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा टॉपिक पर, देखिए सोलह सोलह हम एक सौ चौवालीस, सोलह सोलह हम नहीं बराबर एक सौ चौवालीस, सोलह सोलह हम दो सौ छप्पन। देखिए ये ऐसे गुणा कर लीजिए, सोलह छक्का छियानबे, देखिए सोलह कितना, सोलह गुणे सोलह, सोलह छक्का छियानबे, सोलह कन्यम सोलह, सोलह नौ पच्चीस, दो सौ छप्पन को दो सौ गुणा कर देंगे, दो सौ गुणा करेंगे तो दो छक बारह, दो पंचे दस एक ग्यारह और दो दूनी चार एक पाँच, तो कितना आ जाएगा पाँच सौ बारह आ जाएगा। कितना आ जाएगा पाँच सौ बारह। कितने अंक के बाद दशमलव, तो क्या होगा दो अंक के बाद दशमलव, दो अंक के बाद दशमलव। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ से देखिए ये वन, ध्यान दीजिए पंद्रह ये है, पंद्रह यहाँ देखिए पंद्रह दूना यहाँ तीस हो जाएगा, घात लगेगा तो क्या हो जाएगा तीस हो जाएगा, दस के घात तीस, तीस है ये ऊपर जाके कितना हो जाएगा इकतीस हो जाएगा, दस के पावर प्लस का इकतीस और गुणे दस के पावर कितना हो जाएगा माइनस का उनतीस। अब इसको अगर सॉल्व करेंगे, देखिए इसको इम्प्लाइड डेट का चिन्ह लगाकर लिख रहे हैं तो देखिए ये हो जाएगा, देखिए पाँच पॉइंट एक दो गुणे, देखिए इकतीस में से उनतीस जाएगा, दस के पावर कितना बचेगा तो दस के पावर दो बचेगा। अब दस के पावर दो से गुणा करेंगे तो इसका मतलब क्या आ जाएगा, यहाँ लिख दे रहे हैं बराबर करके, तो ये पाँच सौ बारह हो जाएगा। कितना आ जाएगा पाँच सौ बारह न्यूटन, कितना आ जाएगा पाँच सौ बारह न्यूटन आंसर आ जाएगा। ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ये हमारा रहा आंसर। ध्यान दीजिएगा, समझ लीजिएगा, यहाँ लिखना है, फिर यहाँ, यहाँ के लिखा है पाँच सौ बारह न्यूटन आपका आंसर आ जाएगा। वीडियो देख रहे हैं आ रहा है कि नहीं आ रहा है, फिर उसके बाद बात करते हैं, तो वीडियो में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं हो रहा। चलिए अगले क्वेश्चन को हम समझते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह को हम समझते हैं, क्या कह रहा है। देखिए कंसंट्रेट बनाए रहेगा, बाकी कैलकुलेशन आप करना जानते हैं, सेकेंड ईयर में पढ़ रहे हैं और ऐसा कैलकुलेशन आपके लिए आम बात है। कैलकुलेशन आप लोग ध्यान से देखिए, केवल मेथड समझिए। तो ध्यान दीजिएगा, अगला क्वेश्चन क्या है, दो अल्फा कण परस्पर जीरो पॉइंट एक एंगस्ट्राम की दूरी पर है, उनके बीच कार्यरत वैद्युत प्रतिकर्षण बल और गुरुत्वाकर्षण बल में कितना गुना है, ये हमें ज्ञात करना है। तो देखिए अल्फा कण, तो अल्फा कण पर आवेश कितना होता है ये पहले हमें जानना है। तो यहाँ से क्या दिया है, अल्फा कण पर आवेश, तो दो अल्फा कण हैं, मान लेते हैं एक अल्फा कण ये है और एक अल्फा कण है ये है, इनके बीच की दूरी कितना दिया है, तो एक अल्फा कण ये है और एक अल्फा कण ये है, दो अल्फा कण हैं, इनके बीच की दूरी दिया जीरो पॉइंट एक एंगस्ट्राम, एक एंगस्ट्राम को मीटर में देंगे तो जीरो पॉइंट एक गुणे दस के पावर माइनस दस मीटर है, इनके बीच की दूरी है। अब बात करते हैं अल्फा कण पर आवेश कितना होता है, तो अल्फा कण पर जो आवेश होता है छः पॉइंट कितना होता है, नहीं वही दो से गुणा कर देंगे, जैसे एक कितना हो जाएगा सोलह दूना बत्तीस, तो कितना हो जाएगा क्यू वन का मान जो दिया है क्यू वन बराबर क्यू टू, देखिए इस पर आवेश इस पर आवेश दोनों पर, क्यू वन बराबर क्यू टू बराबर कितना हो जाएगा एक, देखिए एक अल्फा कण में ध्यान दीजिएगा, एक अल्फा कण में दो प्रोटॉन होते हैं और एक प्रोटॉन पर आवेश होता है एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस, तो दो प्रोटॉन पर कितना हो जाएगा सोलह दूना बत्तीस, तो कितना हो जाएगा तीन पॉइंट तीन पॉइंट दो गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम।
ये हो गया, ठीक है। अब उसके बाद कहा जाए आर इनके बीच की दूरी कितना दिया है, तो इनके बीच की दूरी जीरो पॉइंट वन गुणे दस के पावर माइनस दस मीटर दिया, ठीक है। तो यहाँ से अब देखिए जो प्रोट अल्फा कण है तो इनका हमें क्या निकालना है, गुरुत्वाकर्षण बल भी निकालना है, क्योंकि उनसे कंपेरिजन कराना है। गुरुत्वाकर्षण बल में क्या होता है हम जानते हैं, यम की जरूरत पड़ता है उनका द्रव्यमान, जो अल्फा कण के उनके द्रव्यमान होते हैं उनको पता होता है। तो अल्फा कण का जो द्रव्यमान होता है वो आप लोग याद कर लीजिएगा, एम वन बराबर एम टू, क्योंकि यहाँ भी अल्फा कण है, यहाँ पर भी यहाँ लिख देते हैं अल्फा कण अल्फा कण, एम वन बराबर एम टू, दोनों का मान कितना होता है, तो यहाँ पर होता है जो अल्फा कण का द्रव्यमान है वो आप लोग याद कर लीजिएगा, होता क्या है, यहाँ पर दिया हुआ छः पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस सत्ताईस, यानी छः पॉइंट छः गुणे दस के पावर कितना होता है, माइनस का सत्ताईस किलोग्राम होता है, ये अल्फा कण का द्रव्यमान होता है, यानी छः पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस सत्ताईस किलोग्राम अल्फा कण का द्रव्यमान होता है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ से आपको जो सॉल्व करना है, ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ से पहले हम क्या निकाल लेंगे, इनके बीच वैद्युत बल ज्ञात कर लेंगे, क्योंकि हमें निकालना है, देखिए यहाँ वैद्युत प्रतिकर्षण बल, तो वैद्युत बल के लिए क्या होगा, एफ ही लिखते हैं, यानी one upon four pi epsilon naught into क्या होगा, Q one Q two upon क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ क्या होगा, नौ गुणे दस के घात नौ हो जाएगा, और Q one Q one Q two का मान दोनों का सेम है, तो तीन पॉइंट दो गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस गुणे तीन पॉइंट दो गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस, ये हो गया, ठीक है। और इन बटे आर स्क्वायर होता है, तो आर स्क्वायर का मान कितना हो जाएगा, तो जीरो पॉइंट एक गुणे दस के पावर माइनस दस का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको सॉल्व और करेंगे आगे, तो क्या आ जाएगा यहाँ से, तो ध्यान दीजिएगा, इसको हम केवल लिख देते हैं, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा, तो इसको लिखने नहीं, अब यहाँ पर इसको छोड़ दीजिए, ठीक है, एफ ई को छोड़ दीजिएगा कि भी कैंसिल भी हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हम क्या निकाल लेंगे, तो यहाँ से जो हम निकालेंगे जीरो पॉइंट वन लिख करके छोड़ दीजिए, भी कुछ कैंसिल हो जाएगा सारा। अब यहाँ निकाल के एफ जी निकाल लेते हैं, क्या निकालते हैं, एफ जी यानी गुरुत्वाकर्षण बल निकाल लेते हैं। तो एफ जी बराबर होता है capital G M one M two upon क्या होता है, आर स्क्वायर होता है, क्योंकि अभी आर आर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, कोई ज़रूरत नहीं लगाने का। तो एफ जी बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से होता है जी का मान जो होता है छः पॉइंट छः गुणे दस, दस, छः पॉइंट छः सात गुणे दस के पावर कितना होता है, माइनस का ग्यारह होता है, दस के पावर माइनस ग्यारह होता है, छः पॉइंट छः सात गुणा दस के पावर माइनस ग्यारह। एम वन का मान कितना होता है, यहाँ पर भी छः सात लगा दीजिए, चाहे ये तो आपको जो यहाँ है एम वन एम टू का मान जो होता है, खैर कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से एम वन का मान छः पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस बारह और गुणे छः पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस बारह, ये एम वन एम टू का मान हो गया। बटे आर स्क्वायर का मान करें तो आर स्क्वायर का मान वही होगा, दूरी उनके बीच की वही है, तो जीरो पॉइंट एक गुणे दस के पावर माइनस दस का होल स्क्वायर। तो यहाँ हमें क्या निकालना है, दोनों में क्या निकालना है, कितना गुना होगा ये ज्ञात करना है। तो हमें क्या निकाल लेंगे, कितना गुना मतलब क्या हो जाएगा, तो एफ ई अपान एफ जी निकाल लेंगे। तो एफ ई का मान कितना आया है, तो एफ ई का मान जो आया है नौ गुणे दस के पावर नौ गुणे, देखिए नौ गुणे दस के पावर नौ गुणे तीन पॉइंट दो गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस गुणे तीन पॉइंट दो गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस। और बटे जो आ जाएगा, देखिए जीरो पॉइंट वन गुणे दस के पावर माइनस दस का होल स्क्वायर। अब पूरे का बटा फिर लगाएंगे तो इसका मान देखिए तो हो गया आपका एफ ई का मान हो गया। देखिए एफ ई का मान हमने रखा ना ये सब, अब क्या रखेंगे एफ जी का मान। तो क्या होता है देखिए एफ ई का मान रखिए छः पॉइंट छः सात गुणे दस के पावर माइनस ग्यारह गुणे छः पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस बारह गुणे छः पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस जो है बारह, जो एफ जी का मान आया था। और बट्टे कितना हो जाएगा तो जीरो पॉइंट वन गुणे दस के पावर माइनस दस का होल स्क्वायर। अब ये पूरा ये पूरा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ये पूरा ये पूरा क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब इसका कैलकुलेशन आप कर लेंगे, कर लीजिएगा इसका calculation, F E upon F G जो आ जाएगा, वैसे हम कैलकुलेशन करके इसका आप कैलकुलेशन जब करेंगे, कैलकुलेशन कर लीजिएगा, गुणा करा लीजिएगा, जैसे दस के पावर माइनस उन्नीस बारह सब कैंसिल हो जाएगा। तो इसका जब गुणा कराएंगे तो जो आपका आएगा हम वो आंसर लिख दे रहे हैं, कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा तीन पॉइंट, ध्यान दीजिएगा यहाँ से जाएगा तीन पॉइंट तीन पॉइंट एक पाँच आठ, एक पाँच आठ गुणे दस के पावर माइनस बारह आ जाएगा। ये इतना गुना होगा, ध्यान दीजिए एफ ई अपान एफ जी का मान क्या आ जाएगा, इतना गुना आ जाएगा, ठीक है। तो ये प्रक्रिया आपका यहाँ समाप्त हुआ। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। देखिए इसको कैलकुलेशन कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, इसका आप मल्टीप्लाई कर लीजिएगा। मैथमेटिक्स इतना आप तो जानते होंगे, अब जाहिर सी बात है इतना लॉन्ग पोर्शन में आप सॉल्व कर रहे हैं तो इतना तो कैलकुलेशन आपको आना चाहिए। अगर इतना कैलकुलेशन नहीं आ रहा तब फिर समझ लीजिए आपके लिए दिक्कत है। हमने क्या किया, बना कर दे दिया, अब आप इतना कैलकुलेशन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम आगे समझते हैं, क्योंकि अभी हम कैलकुलेशन करने लगेंगे तो काफ़ी टाइम है और इसमें वीडियो में जगह भी नहीं बचा कि हाँ। अब क्या कर लीजिए, आप एक स्क्रीन शॉट ले लीजिए इसका, फिर हम अगला बत, आगे बताएं एक बार। <clears throat> तो चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं। दो सूक्ष्म गोलों में से प्रत्येक पर 10 के पावर 5 इलेक्ट्रॉन की कमी है, यदि इनके बीच एक मीटर, इनके बीच की दूरी एक मीटर हो तो वैद्युत बल की गणना कीजिए। यानी क्या दिया हुआ है कि दो गोले हैं, मान लेते हैं दो गोले हैं, ऐसे ऐसे दो गोले हैं, ठीक है, दो गोले हैं, तो 10 के पावर 15 इलेक्ट्रॉन की इस पर कमी हो रही है और 10 के पावर 15 इलेक्ट्रॉन की इस पर कमी हो रही है, दोनों पद कितना, 10 के पावर 15 इलेक्ट्रॉन की कमी हो रही है। तो 10 के और 15 इलेक्ट्रॉन की कमी हो रही है, तो हम ये पता लगाएंगे कि इन दोनों गोलों पर आवेश कितना उत्पन्न हो रहा है। तो आवेश ज्ञात करने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले हमें क्या यहाँ आवेश ज्ञात करना पड़ेगा कि दोनों गोलों पर कितना आवेश उत्पन्न हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर जो दो गोले हैं और दोनों गोलों पर क्या है, 10 के पावर 15 इलेक्ट्रॉन की कमी हो रहा है। तो यहाँ से क्या दिया है, यानी इक्वल टू कितना दिया है, 10 के पावर 5 इलेक्ट्रॉन, 10 के पावर 5 इलेक्ट्रॉन। और उसके बाद क्या बात किया जा रहा है कि ई इक्वल टू कितना होता है, एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है।
तो यहाँ से हमें क्यू इजकल टू निकालना है। तो पहले क्यू इजकल टू निकाल लेंगे तब हम बल का मान निकाल पाएंगे। तो क्यू इजकल टू आ जाएगा, देखिए क्यू इजकल टू कितना आ जाएगा, एन इंटू ई होता है। तो एन का मान कितना दिया है, तो एन का मान जो दिया है दस के पावर पाँच इलेक्ट्रॉन और एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। तो जब गुणा कराएंगे तो एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर ये उन्नीस का है, ये पाँच का है, तो दस के पावर माइनस चौदह, नहीं इतना कूलाम क्या हो जाएगा, आवेश उत्पन्न होगा। यानी क्यू वन की वैल्यू क्या हो जाएगा, क्यू बराबर क्या हो जाएगा, क्यू वन बराबर क्या हो जाएगा, क्यू टू। यानी जो इस पर आवेश उत्पन्न होगा दोनों गोलों पर, यानी क्यू वन का मान भी एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस चौदह होगा और क्यू टू का मान भी एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर चौदह ही होगा। देखिए दोनों गोलों पर समान प्रकार का इलेक्ट्रॉन में कमी आती है। तो क्या ज्ञात करना है, इनके बीच की दूरी आर बराबर कितना दिया हुआ, तो यहाँ से दिया हुआ है आर बराबर कितना दिया हुआ, तो आर बराबर एक मीटर दिया हुआ है। हमें क्या निकालना है, एफ का मान निकालना होगा कि दोनों गोलों के बीच में कितना वैद्युत बल कार्य करेगा। तो एफ बराबर हम जानते हैं कूलाम के नियम से क्या होता है, one upon four pi epsilon naught into Q one Q two upon क्या होता है, आर स्क्वायर होता है। तो इसका मान होता है नौ गुणे दस के पावर नौ गुणे क्यू वन का मान जो ये आया है यानी एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस चौदह, क्यू टू का मान भी उतना ही होगा क्योंकि दोनों गोले समान हैं। क्या होगा, एक पॉइंट छः गुणे दस के पावर माइनस चौदह बटे आर का मान जो दिया हुआ, आर का मान कितना है, एक का स्क्वायर एक होगा। देखिए गुणा कराएंगे तो सोलह सोलह हम दो सौ छप्पन होगा, यानी नौ गुणे दो पॉइंट पाँच छः हो जाएगा, दो अंक के बाद दशमलव लगेगा। देखिए सोलह सोलह हम कितना होगा, दो सौ छप्पन होगा, दो अंक के बाद दशमलव हो जाएगा। देखिए चौदह चौदह अट्ठाईस, अट्ठाईस में से नौ जाएगा तो कितना बचेगा, माइनस का नौ बचेगा। देखिए चौदह चौदह अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस में से नौ चला जाएगा तो दस के पावर कितना, उन्नीस बचेगा, माइनस का कितना बचेगा, उन्नीस। और एक का स्क्वायर क्या होगा, एक, तो कुछ होता नहीं, वैसे रहेगा। अब नौ से गुणा करा दीजिए, नौ छक चौवन और नौ पच्चे पैंतालीस, पैंतालीस और पाँच कितना हो जाएगा, पचास, और नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह पाँच कितना हो जाएगा, देखिए नौ छक चौवन के चार हो गया, हासिल बचा पाँच, और नौ पच्चे पैंतालीस, पैंतालीस और पाँच पचास हो जाएगा, हासिल फिर पाँच आया, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह पाँच कितना हो जाएगा, तेईस, दो अंक के बाद दशमलव गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस, इतना हो जाएगा। अब देखिए एक अंक इधर लाएंगे तो कितना हो जाएगा, बराबर कितना आ जाएगा, तो दो पॉइंट तीन जीरो चार गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस न्यूटन का बल कार्य करेगा। ये हमारा आंसर रहा। तो ये क्वेश्चन था क्या, बारह नंबर क्वेश्चन था जिसमें हम लोग लगाए। अब बात करते हैं, देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन में क्या है, इसका हम सोल्यूशन सॉल्व करेंगे। तो तेरह नंबर में भी वही बात हो रहा है कि दो सूक्ष्म गोलियों पर अस्सी बटे तीन गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस तथा एक सौ साठ बटे तीन गुणे दस के पावर माइनस नौ, देखिए अस्सी बटे तीन गुणे दस के पावर माइनस नौ तथा एक सौ साठ बटे तीन गुणे दस के पावर माइनस नौ कूलाम आवेश है तथा वायु में एक दूसरे से जीरो पॉइंट दस मीटर पर स्थित है, यानी जीरो पॉइंट एक जीरो मीटर पर स्थित है। उनके बीच वैद्युत बल की गणना करना है। मतलब क्या है, इनके बीच बल निकालना, लेकिन एक कंडीशन में और बल का मान निकालना, यदि उन्हें एक तार द्वारा क्षण भर के लिए संबंधित कर दिया जाता है तब बल कितना होगा, यह हमें ज्ञात करना है। तो पहले हम यहाँ निकल लिखेंगे क्या क्या दिया है, तो हल में क्या लिखेंगे, क्यू वन बराबर कितना दिया है, अस्सी बटे तीन दिया है, और गुणे दस के पावर माइनस कितना दिया है, नौ दिया है। क्यू टू बराबर कितना दिया है, तो ये एक सौ साठ बटे तीन गुणे दस के पावर माइनस नौ दिया हुआ है। इनके बीच की दूरी आर बराबर कितना दिया है, तो जीरो पॉइंट दस मीटर या जीरो पॉइंट एक मीटर दिया हुआ है। तो हमें क्या निकालना है, तब एफ का मान निकालना है, तो हम एफ का मान ज्ञात करते हैं। तो एफ का मान वही लगाएंगे, F equal to one upon four pi epsilon naught. ये आपका कूलाम के नियम से ही आया है, हमने थ्योरी में पढ़ाया हुआ है, वहाँ जाकर के आप लोग पढ़ लीजिएगा। तो Q one Q two upon क्या होता है, आर स्क्वायर होता है। एप्सिलॉन देखिए one upon four pi epsilon naught की वैल्यू कितना होता है, तो नौ गुणे दस के पावर नौ होता है। और क्यू वन का मान कितना दिया है, तो क्यू वन का मान दिया अस्सी बटे तीन गुणे दस के पावर माइनस नौ, और क्यू टू का मान दिया एक सौ साठ बटे नौ बटे तीन गुणे दस के पावर माइनस नौ। देखिए क्यू वन का मान इतना दिया है, क्यू टू का मान इतना दिया है, बटे आर का मान कितना दिया है, तो आर का मान जीरो पॉइंट दस का स्क्वायर दिया हुआ। अब यहाँ से सॉल्व करेंगे तो तीन तीन यानी नौ कैंसिल, देखिए तीन त्रिक का नौ होगा, नौ नौ कैंसिल हो गया। अब यहाँ से क्या बचा, देखिए चलिए, तो यहाँ क्या होता है, जैसे नौ तीन त्रिक का नौ, तीन त्रिक का नौ, नौ कैंसिल होगा, कितना बचेगा, तो यहाँ से जाएगा दो जीरो पहले लगा है, लगा दीजिए, देखिए जीरो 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 दो जीरो लगा दिया हमने, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस होगा, और गुणे दस के पावर, देखिए दस के पावर नौ माइनस का दस की पावर प्लस, ये कैंसिल हो जाएगा, कितना बचेगा, दस की पावर माइनस नौ बचेगा। और बटे कितना आ जाएगा, तो यहाँ से जो बटा आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, तो जीरो पॉइंट, देखिए जीरो पॉइंट दस लिखा है, इसको जीरो पॉइंट वन ही समझेंगे, तो जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर करेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो वन आ जाएगा, क्योंकि दशमलव के बाद जीरो का महत्व नहीं होता है, ठीक है। तो अब क्या होगा, दशमलव को हम हटाएंगे तो जीरो ऊपर बढ़ेगा, तो जब दशमलव को हटाएंगे तो जीरो बढ़ेगा, तो कितना हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस डबल जीरो पहले से ही था, देखिए डबल जीरो पहले से ही था, तो क्या हो जाएगा, दो अंक के बाद दशमलव दो जीरो और बढ़ जाएगा, तो दो जीरो और बढ़ेगा, गुणे कितना है, दस के पावर माइनस नौ है, दस के पावर माइनस नौ है। अब दस के पावर कहीं नहीं लगा है तो लास्ट में लगा है, तो दशमलव को एक अंक पर लाएंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः अंक लाना पड़ेगा। तो जब छः अंक लाएंगे तो एक पॉइंट दो आठ गुणे दस के पावर कितना, तो छः इसमें जोड़ेंगे, तो जब छः जोड़ेंगे दस के पावर माइनस तीन बचेगा, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो दस के पावर माइनस तीन न्यूटन, एक पॉइंट दो आठ गुणे दस के पावर माइनस तीन न्यूटन क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। अब इसमें एक क्वेश्चन और कह रहा है, यदि उन्हें एक तार से तार द्वारा क्षण भर के लिए संबंधित कर दिया तब बल कितना होगा। यानी पहले क्या होगा, उनके बीच हमने बल ज्ञात कर लिया पहले कंडीशन में। अब क्या क्या किया जा रहा है कि दोनों आवेशों को जोड़ा जा रहा है, यानी दोनों आवेशों को मतलब जैसे दो गोलियां हैं ना, देखिए देखिए दो सूक्ष्म गोलियां हैं तो दूर दूर थी तो हमने बल का ज्ञात किया, अब उनको मान लीजिए आवेशित कर दिया यानी सटा दिया जाता है, तो सटाने पर क्या होगा, आवेशों का स्थानांतरण होगा। मान लेते इसमें वाला आवेश उसमें जाएगा, उसमें वाला आवेश इसमें आ सकता है, दोनों कंडीशन हो सकता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, जब दो गोलियों को आपस में संपर्कित करा जाता है तो वहाँ औसत आवेश निकालेंगे। क्या निकालेंगे, औसत आवेश। तो यहाँ औसत आवेश निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा, औसत आवेश।
तो जो औसत आवेश होता है वो Q1 Q2 बटे की जितना भी आवेश होगा Q1 Q2 बटे दो, जितना आवेश होगा टोटल करेंगे और उतना संख्या बटे कर देंगे। औसत क्या होता है? कुल संख्याओं का कुल मतलब संख्याओं का योगफल बटे संख्याओं की कुल संख्या। तो यहाँ दो आवेश है तो दोनों का योग करेंगे, कितनी संख्या है? दो है तो दो का से भाग करेंगे। तो क्या होगा, आपको दो गोलियों का आवेश अगर आप औसत आवेश निकालना होगा तो Q1 Q2 बटे क्या कर देंगे? दो। तो Q1 का मान कितना है? तो Q1 का मान हम देख रहे हैं अस्सी बटे तीन, अस्सी बटे तीन गुणे दस के पावर माइनस कितना दिया था? नौ, और प्लस Q2 का मान एक सौ साठ बटे तीन गुणे दस के पावर माइनस नौ, और पूरे का बटा क्या हो जाएगा? दो। तो ध्यान दीजिएगा इसमें जो है घात बराबर है तो हम जोड़ सकते हैं, तो जोड़ेंगे कैसे? हर भी बराबर है तो बड़े आराम से जोड़ सकते हैं। तो अस्सी और एक सौ साठ कितना हो जाएगा? दो सौ चालीस बटा कितना बचा? तीन दुन्नी कितना जाएगा? छः, और गुणे दस के पावर माइनस नौ ऐसे रहेगा। अब छः चौके चौबीस, नहीं कितना हो जाएगा? चालीस, नहीं चालीस गुणे दस के पावर माइनस का नौ आ गया, नहीं इसको लिख सकते हैं चार गुणे दस के पावर माइनस का आठ आ जाएगा। कितना आ जाएगा? कि एक जीरो एक जीरो उसमें जाएगा तो क्या हो जाएगा? जुड़ेगा तो दस के पावर माइनस आठ, ये आ गया मतलब औसत आवेश। अब यही औसत आवेश दोनों पर बराबर मात्रा में स्थानांतरित हो गया। जब उन्हें हम अलग करेंगे, जब उन्हें हम अलग करेंगे जो जितना आवेश एक पर स्थानांतरित होगा उतना आवेश दूसरे पर स्थानांतरित हो जाएगा। तो इस प्रकार क्या हो जाएगा? आवेशों का स्थानांतरण हो जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, जब आवेशों का स्थानांतरण हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, जब आवेशों का स्थानांतरण हो जाएगा तो Q1 बराबर Q2 बराबर कितना जाएगा? चार गुणे दस के पावर माइनस आठ। नहीं दोनों गोलियों पर कितना आवेश बचेगा? जब उन्हें संपर्कित करा दिया जाएगा तो तब दोनों गोलियों पर कितना आवेश बचेगा? तो चार गुणे दस के पावर माइनस आठ आवेश बचेगा, क्योंकि आवेशों का स्थानांतरण हो गया। अब क्या निकालना है? तब हमें बल कितना लगेगा ये ज्ञात करना है। तो बीच की दूरी वही रहेगा, आर बराबर कितना था? जीरो पॉइंट दस मीटर। तो यहाँ से क्या होगा? यह बराबर नहीं, अब बराबर क्या होगा? One upon four pi epsilon naught Q one Q two upon क्या हो जाएगा? आर स्क्वायर. तो इसका मान क्या होता है? नौ गुणे दस के पावर नौ। क्यू वन का मान कितना दिया है? चार गुणे दस के पावर माइनस आठ गुणे क्यू टू का मान चार गुणे दस के पावर माइनस आठ बटे क्या होगा? आर स्क्वायर का मान कितना हो जाएगा? तो जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर। अब क्या होगा ध्यान दीजिए, चार चौक सोलह, सोलह नौया एक सौ चौवालीस और गुणे दस के पावर के देखिए आठ आठ सोलह, सोलह में से नौ जाएगा कितना हो जाएगा? तो बचेगा सात, माइनस का सात बटे कितना हो जाएगा? जीरो पॉइंट जीरो वन। अब देखिए दो अंक के बाद दशमलव लगा है तो दो जीरो ऊपर बढ़ेगा, तो जब दो जीरो बढ़ेगा तो कितना आ जाएगा? एक सौ चौवालीस डबल जीरो गुणे दस के पावर कितना बचेगा? माइनस का सात। अब देखिए दशमलव हटा तो बटा एक बचेगा, बटा एक का मतलब कुछ होता नहीं है, तो देखिए दशमलव कहीं नहीं है तो लास्ट में समझेगा तो दशमलव के यहाँ एक दो तीन चार अंक, तो एक पॉइंट चार चार गुणे दस के पावर कितना बचेगा? माइनस का तीन कूलाम, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो ये आपका रहा सोल्यूशन। तो दोनों प्रकार से आपका आंसर निकल गया।